So hello friends, welcome to my YouTube channel biology for you. इसके पहले मैंने तीन वीडियोस में जो जैव विकास के चैप्टर मैंने आपको पढ़ाए हैं, आई होप कि आपको सब चीज़ समझ में आ रहे होंगे। सो, आज इसी चैप्टर का चौथा लेक्चर है और चौथा लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि मैंने जो आपको तीसरे लेक्चर में जैव विकास के प्रमाण के बारे में बताया था, उसी का ये नेक्स्ट वीडियो है। मतलब दो टॉपिक्स मैंने उस चैप उस वीडियो में कवर किए थे। एक था वर्गीकरण और दूसरा था जीवाश्म विज्ञान के प्रमाण। ठीक है, जैसा कि जैव विकास के प्रमाण चल रहा था तो जैव विकास के प्रमाण में मैंने दो प्रमाण बता दिए थे आपको। एक वर्गीकरण का प्रमाण था और दूसरा जैविक जीवाश्म विज्ञान का प्रमाण था। तो आज जो हम नेक्स्ट टॉपिक कवर करने वाले हैं, तीसरे टॉपिक जो है वो आकारिकी और शारीरिकी से रिलेटेड है। ठीक है, तो इस टॉपिक को हम समझेंगे और मैंने आपको पहले ही बताया है, अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे Telegram हैंडल पे जाके ले सकते हैं। biologynerds हिंदी ये मेरा Telegram हैंडल है और मैं इसका लिंक भी आपको इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहाँ पे जाइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए Telegram मेरे चैनल को, और फिर वहाँ पे भी आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ को डाउनलोड करके आप उसको अपने कॉपी पे नोट कर सकते हैं। और जो चीज़ ना समझ में आए आप प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपने कमेंट को लीव कर सकते हैं, उसका मैं आपको जवाब दूंगा। ठीक है, तो स्टार्ट किया जाए। तो जैव विकास के प्रमाण का तीसरा टॉपिक है आकारिकी और शारीरिकी से रिलेटेड। अगर आप जंतुओं के आकारिकी और शारीरिकी का अध्ययन करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि उनके जो पूर्वज हैं, आज जो इतने सारे जीव जंतु हैं, इन सभी जीव जंतुओं के पूर्वज एक ही थे, है ना। सिंगल सिंगल पूर्वज से इतने सारे जीव जंतुओं का विकास हो गया है। एक सिंपल सा उदाहरण लीजिए, हम सभी इंडिया में रहते हैं। किधर? इंडिया में। और चाइना। इंडिया और चाइना के लोगों में क्या डिफरेंस है जानते हैं? हमारी, हमारा आ, जो कलर है, हमारा कलर है वो हल्का सा ब्राउन है, जबकि चाइनीज़ लोग काफ़ी गोरे होते हैं, उनकी आंखें छोटी होती हैं, नाक छोटी होती है, चेहरा गोल होता है। वैसा ही हमारे देश में वैसा नहीं होता है।
तो इतने सारे डिफरेंस है, लेकिन है तो इंसान ही, दोनों देश में तो इंसान ही है है ना, इंसान ही है, लेकिन फिर भी डिफरेंस है। तो क्यों डिफरेंस आया है? रहन सहन की वजह से, आदतों की वजह से आ गया है, भूमंडली करण की वजह से आ गया है, ठीक है। तो जब हम आकारिकी और शारीरिकी के प्रमाण का अध्ययन करेंगे तो हमको ये पता चलेगा कि इतने सारे जो जीव जंतु हैं इनके पूर्वज एक ही थे। तो कैसे पता चलेगा? इस पर्सपेक्टिव में हमको पढ़ना पड़ेगा समजात अंग, असमजात अंग और अवशेषी अंग। अगर हम इन टॉपिक्स को कवर कर लेते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि जंतुओं के आकारिकी और शारीरिकी से कैसे पता चलेगा कि जंतुओं का विकास हुआ है, जीवों में विकास हुआ है, कैसे जीवों का विकास हुआ है, वो समजात, असमजात और अवशेषी अंग को पढ़ने से पता चलेगा। तो देखिए समजात अंग क्या है। समजात समजात अंग वैसे अंग होते हैं जिनकी उत्पत्ति और बनावट लगभग समान होती है, लेकिन उनके कार्य अलग-अलग होते हैं। समझ में आई बात? मैंने क्या कहा? मैंने ये कहा कि उत्पत्ति और बनावट समान होते हैं, लेकिन कार्य क्या होते हैं? अलग-अलग होते हैं। कार्य अलग-अलग होते हैं। उदाहरण देखिए, यहाँ पे एक ब्लू व्हेल का फ्लिपर है। फ्लिपर किसको कहते हैं? जिससे मछलियाँ तैरती हैं उसको फ्लिपर बोलते हैं। ये एक चमगादड़ का पंख है, एक घोड़े का पैर है और ये हमारा हाथ है। आपको क्या दिख रहा है? आपको इतना तो पता है कि सबके काम अलग हैं। ब्लू व्हेल अपने पंख से तैरती होगी, चमगादड़ अपने पंख से उड़ता होगा, घोड़ा अपने पैर से दौड़ता होगा और हम लोग अपने हाथ से अलग-अलग काम करते हैं। तो सबके काम तो अलग है, लेकिन अगर इनका बेसिक स्ट्रक्चर का अध्ययन किया जाए तो हमें ये पता चलेगा कि इनका स्ट्रक्चर इस टाइप का होता है कुछ। अब देखो, आपको दिख रहा होगा सब में कम से कम तीन पार्ट है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, यहाँ पे भी एक दो तीन, ये तीन पार्ट्स हैं, ठीक है। सब में तीन तीन पार्ट हैं और इन सारे पार्ट्स का नाम यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। तो बनावट तो लगभग समान है, लेकिन काम सबका क्या है, अलग-अलग है। वैसा ही देखिए, सिर्फ जंतुओं में नहीं, ऐसा पेड़ पौधों में भी होता है। पेड़ पौधों में भी ऐसा कुछ होता है। देखिए क्या है पेड़ पौधों में, ये बॉगनवेलिया का पेड़ है और ये कुकरबीटिया का पेड़ है, कुकरबीटा है, सॉरी कुकरबीटा का पेड़ है। देखने वाली बात यहाँ पे थॉर्न को है और यहाँ पे टेंड्राइल्स को है। जब ये उत्पन्न होते हैं ना पत्तियों के किनारे पे, तो दोनों ही समान होते हैं, लेकिन बॉगनवेलिया का थॉर्न क्या करेगा, थॉर्न मतलब क्या होता है, कांटा होता है। तो बॉगनवेलिया का थॉर्न कांटा इसकी रक्षा करेगी, लेकिन कुकरबीटा का टेंड्राइल्स इसको आगे बढ़ने में हेल्प करेगा, टेंड्राइल्स इसको आगे बढ़ने में मदद करेगा, ठीक है।
आगे बढ़ने का मदद का मतलब क्या होता है? आप लोग लौकी का पेड़ देखे होंगे, उसमें लौकी का पेड़ के जो तने होते हैं वो किसी के सहारे ऊपर बढ़ जाते हैं, है ना? तो टेंड्राइल्स का काम वही है, पेड़ पौधों को आगे बढ़ाने का काम। तो बनावट तो इन लोगों का सेम होता है, जब ये उत्पन्न होते हैं तो सेम होते हैं, लेकिन काम इन दोनों का ही अलग अलग है, ठीक है? और एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए क्या है, थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ मैं। अब देखिए यहाँ पे जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये मस्तिष्क का फिगर है। यहाँ पे चार मस्तिष्क आपको दिखाई दे रहे हैं, चारों किसके किसके मस्तिष्क हैं? ये एम्फीबिया के हैं, ठीक है, ये एम्फी ये एम्फीबिया एम्फीबिया सॉरी ये एम्फीबिया है, ये मछली का है, ये जलीय जीव का है, ये एम्फीबिया का है, ये पक्षी का है और ये और ये है स्तनी का, ठीक है। तो इन सारे मस्तिष्कों में क्या आपको दिख रहा है, क्या अंतर है? तो देखिए ये एम्फीबिया, मैंने आपको क्या बताया, ये एम्फीबिया है, ये रेप्टिलिया है, ये पक्षी का है और ये स्तनी का है। यहाँ पे नाम आप देख सकते हैं, यहाँ पे नाम है, ये एम्फीबिया है, ये रेप्टिलिया, ये पक्षी और ये स्तनपायी जंतुओं का है। इन सब में एक दो चीज़ कॉमन है, ये सेरिब्रल हेमिस्फेयर और ये सेरिबेलम। सेरिब सेरिब्रल हेमिस्फेयर का काम क्या है? सेरिब्रल हेमिस्फेयर का काम होता है आ, किसी भी चीज़ को याद रखना, मतलब बुद्धि और चतुराई का जो केंद्र आप टेंथ क्लास में पढ़े हैं सेरिब्रम, तो बुद्धि और चतुराई का केंद्र होता है सेरिब्रल, और सेरिबेलम होता है शरीर को संतुलित करने के लिए। तो ये जो चार जंतुओं का मस्तिष्क मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है, चारों का बनावट तो सेम है, लेकिन काम इनका इनके शरीर के आकार के हिसाब से थोड़ा सा अलग-अलग है। आप भी जानते हो एम्फीबिया जो छोटे जंतु हैं, जो एम्फीबिया किसको कहते हैं, जो ज़मीन पे भी रहते हैं और पानी में भी रहते हैं, उसको एम्फीबिया कहते हैं। तो वो उनकी बुद्धि हमसे थोड़ी कमज़ोर है, रेप्टिलिया की बुद्धि हमसे थोड़ी कमज़ोर है। तो सारे जंतुओं की बुद्धि में तो क्या है, थोड़ा सा डिफरेंस होगा ना। हमारे बराबर इस दुनिया में सबसे चतुर जो जानवर है वो हम लोग हैं, इंसान है, हमारे बराबर कोई भी नहीं है बुद्धि में। तो बनावट तो लेकिन हमारा दिमाग भी उन्हीं जंतुओं के टाइप का है, लेकिन जो अंतर यह है कि हमारा दिमाग कुछ और और तरीके से काम करता है, उनका दिमाग कुछ और तरीके से काम करता है। वैसे ही यहाँ पर हृदय में भी आती है। ये जलीय जंतु का है, ठीक है। जलीय जंतुओं में, जलीय जंतु के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? दो। जो एम्फीबिया होते हैं, जो ज़मीन पे भी रहते हैं और पानी में भी रहते हैं, उनमें तीन, और जो पक्षी और जो ज़मीन पर रहते हैं उनमें होते हैं चार। तो यहाँ पे चार चार आपको दिख रहे होंगे और इनमें दो, इसमें तीन दिख रहा है, इसमें दो है, इसमें तीन है और बाकी में चार है। तो इन हृदय का बनावट तो क्या है, सेम ही होता है, लेकिन देख लो जिसमें दो है उसका कुछ अलग अलग काम होगा, जिसके कोष्ठ तीन है उसके कुछ अलग काम होंगे, जिसमें चार कोष्ठ है उनके कुछ अलग काम होंगे। ठीक है, तो जिसका चार कोष्ठ होगा उसका हृदय काफ़ी विकसित है, जिसमें तीन, जिसका दो है उसका थोड़ा कम विकसित है। तो काम अलग अलग है लेकिन उत्पत्ति समान है। तो समजात अंग समझ में आया? समजात अंग किसे कहते हैं? समजात अंग वह अंग है, समजात अंग वह अंग है जिसका उत्पत्ति और बनावट तो समान होता है लेकिन काम अलग-अलग होता है। उदाहरण आप यहाँ पे देख सकते हैं और इसको कॉपी पे नोट कर सकते हैं। उसके बाद आता है असमजात अंग। तो असमजात अंग क्या है? देखो यहाँ पे मैं समजात लिख दिया हूँ, ये अ है यहाँ पर असमजात अंग, ठीक है। तो असमजात अंग किसे कहते हैं? समजात अंग का उल्टा होता है असमजात अंग। समजात अंग और असमजात अंग में क्या डिफरेंस है? समजात अंग में जहाँ उत्पत्ति समान था, असमजात अंग में उत्पत्ति और बनावट अलग-अलग होता है और इनके काम सेम होते हैं, है ना, इनके काम समान होते हैं। जबकि समजात अंग का कार्य क्या था? समजात अंग का कार्य अलग-अलग था, लेकिन असमजात अंग का कार्य सेम होते हैं और उत्पत्ति अलग-अलग होते हैं। तो दोनों समझ में आया? अंतर समझ में आया दोनों का? समजात अंग में क्या होता है? समजात अंग का बनावट और उत्पत्ति सेम होता है लेकिन कार्य अलग-अलग होता है, जबकि असमजात अंग में उत्पत्ति और बनावट अलग-अलग होता है और कार्य सेम होता है। उदाहरण देखें यहाँ पे, एक पक्षी का पंख का बनावट देखिए और एक कीड़े का पंख का बनावट देखिए, दोनों का क्या आपको दिख रहा है? दोनों के बनावट सेम दिख रहे हैं? दोनों के बनावट सेम है क्या? दोनों के बनावट अलग-अलग है, दोनों के ही बनावट अलग, एक कीड़े का पंख एक पक्षी का पंख का बनावट अलग-अलग है, लेकिन दोनों का काम क्या है? उड़ना। काम क्या हो गया? सेम हो गया, काम सेम है लेकिन बनावट अलग-अलग है। ये जो दोनों आंखें आपको दिख रही हैं, ये पहला आँख है हमारा, ह्यूमन आई है, और दूसरा आँख है एक ऑक्टोपस का। दोनों में लगभग आपको बनावट क्या दिख रहे होंगे? सेम दिख रहे हैं ना? दोनों के बनावट सेम है, लेकिन काम तो दोनों का दोनों का काम क्या होगा? अलग अलग सॉरी मैं क्या ना, दोनों का बनावट में कुछ डिफरेंस है है ना? कुछ डिफरेंस है, लेकिन काम इनका सेम है। देखो यहाँ पे बनावट कहाँ अलग अलग है, यहाँ पे देखो चौथे नंबर पे, है ना? यहाँ पे इनका अलग अलग है। तो बनावट इनका अलग अलग है, लेकिन इनका काम तो सेम ही होगा देखने का। तो काम सेम है लेकिन बनावट अलग अलग है, तो ये क्या हो जाएगा? असमजात अंग हो जाएगा, है ना? तो असमजात अंग किसे कहते हैं? वैसे अंग जिनकी बनावट और उत्पत्ति अलग अलग हो लेकिन कार्य समान होंगे, तो उसे हम क्या कहेंगे? असमजात अंग। उदाहरण आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट है अवशेषी अंग। अवशेषी अंग किसे कहते हैं? वैसे अंग जो हमारे शरीर में बेकार है उसे हम अवशेषी अंग कहते हैं, लेकिन आज ये बेकार है, लेकिन जब हमारे कुछ पूर्वज होते थे उनमें यही अंग काफ़ी क्रियाशील थे और उनसे काफ़ी सारे काम किया करते थे, ठीक है। लेकिन आज ये विकास की वजह से बेकार हो गए हैं, इनका कोई यूज़ नहीं है। यहाँ पे कई सारे उदाहरण हैं हमारे शरीर के जो बेकार अंग है, सभी बेकार हैं। आँख का जो एकदम किनारे पे जो निकटेटिंग झिल्ली होती है, इसका कोई काम नहीं है। हमारा एक दांत होता है थर्ड मोलर, उसका कोई काम नहीं है। पॉइंटेड कैनाइन होता है, उसका भी कोई काम नहीं होता है। एक अपेंडिक्स होता है, अपेंडिक्स के बारे में सब लोग जानते हैं, उसका कोई काम नहीं है, है ना। पैरामीडियालिस मसल जो होते हैं, जो पैक्स बनाते हैं ना लोग, segmented segmental muscle on abdomen, पेट में जो जिम करके मसल बनाते हैं वो बेकार है, है ना। मैमी ऑन मेल, ये सभी क्या है? बेकार अंग है। बाहर का कान बेकार है, थोड़ा सा काम आता है ऐसे, चश्मा पहनने का काम आता है और आवाज़ को सुनने में भी काम आता है ये, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल हैं, आप इसको याद कर सकते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये अपेंडिक्स, काफ़ी एग्जामों में पूछा जा चुका है, तो आप ये याद रखेंगे। अवशेषी अंग किसे कहते हैं? जो हमारे शरीर में बेकार अंग है उसे हम अवशेषी अंग कहते हैं। लेकिन ये आज अवशेषी हैं, लेकिन पुराने समय में जब ये हमारे पूर्वज हुआ करते थे उनमें काफ़ी यूज़ होते थे। तो इससे पता चलता है कि हम में क्या हो गया है, हमें विकास हुआ है, धीरे धीरे विकसित हो गए हैं हम, और हमारे जो कुछ अंग हैं और आज वो किसी काम के नहीं रहे हैं। तो ये सारे प्रमाणित करते हैं, सारे अंग प्रमाणित करते हैं कि जीवों का विकास हुआ है, ना कि जीव कहीं से आए हैं, है ना, धीरे धीरे विकास हुआ है। नेक्स्ट, ये एक प्रमाण है, चौथा प्रमाण। मैंने आपको तीन तीन प्रमाण बता दिए।
सबसे पहले वीडियो में मैंने आपको बताया, जो प्रमाण बताया था जैव विकास के प्रमाण के बारे में, तो सबसे पहला प्रमाण क्या था? वर्गीकरण, पहले ही बताया मैंने। दूसरा जीवाश्म विज्ञान, तीसरा शारीरिकी और आकारिकी। शारीरिकी आकारिकी में आपको तीन चीज़ पढ़ने हैं, क्या? समजात अंग, असमजात अंग और अवशेषी अंग। और चौथा प्रमाण है भ्रूण विज्ञान का प्रमाण। जब आप भ्रूण विज्ञान का प्रमाण पढ़ेंगे ना, भ्रूण किसको कहते हैं? जब माँ के गर्भ में बच्चा बन रहा होता है तो उसे हम भ्रूण कहते हैं। और जो सबसे प्रारंभिक अवस्था होती है, ये प्रारंभिक अवस्था, यहाँ पे पाँच छः जंतुओं के प्रमाण दिए गए हैं। मछली, देखो सब में समान होंगे, मछली, सैलामेंडर, टॉर्टोइस, ये क्या है? टॉर्टोइस कछुआ, चिकन, ये क्या है? काफ यानी बछड़ा, और यह है ह्यूमन। सबके देखो, सबके शुरुआत में क्या सब सेम दिख रहे हैं? जब माँ के गर्भ में होते हैं ना, सब सेम ही होते हैं। तो ये क्या दिखाता है? ये ये दिखा रहा है कि इन सारे जंतुओं के जो पूर्वज हैं वो सेम ही थे। सेम पूर्वज से जीव पैदा हुआ, अलग अलग काम के वजह से, अलग अलग आदतों के वजह से वो आज इतने सारे जीव जंतुओं में बट गए हैं। उनके अंग अलग अलग कामों के लिए बन गए हैं, क्योंकि वो काम अलग अलग तरीके से करने लगे और उनका शरीर का बनावट अलग अलग हो गया। हमने हाथ का यूज़ अलग किया, हमने हमारा हाथ अलग हो गया, पैर का यूज़ अलग किया, पैर का पैर का बनावट अलग हो गया। जो मुर्गियां हैं, मुर्गियों के शुरुआत में पहले कितने पैर होते थे? चार पैर होते थे, लेकिन उनका आगे का फोर लिम्ब यानी आगे का जो दो पैर है वो पंख में बदल गए हैं। बाकी दो पैर से आज भी वो चलती है, जो कि उतने मजबूत भी नहीं होते हैं। ठीक है, तो मछलियों को देख लीजिए, मछलियों के भी चार पंख होते ही हैं जो उनके चलने के लिए काम आता है। तो भ्रूण विज्ञान ये प्रमाणित करता है। इसको मैं आपको एक पढ़ के बता देता हूँ क्या है। जंतुओं के भ्रूण का अध्ययन करने पर हमें उनमें क्या दिखाई देती है? उनमें समानता दिखाई देती है। देखो यहाँ पे समानता दिखाई दे रही है। यदि आप उभयचर, सरीसृप, पक्षी, स्तनधारी के भ्रूण का अध्ययन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि शुरुआती दौर में ये सभी क्या होते हैं? सेम ही होता है। शुरुआत में ये सभी सेम होते हैं, लेकिन बाद में जब इनका जन्म होता है तो अलग-अलग पैदा होते हैं, क्योंकि अब डीएनए में इनका अलग-अलग अंगों का कोडिंग हो चुका है कि अब आपका शरीर का अंग ऐसा काम करेगा, पुराने समय जैसा नहीं करेगा, क्योंकि अब हम लोग अपने आदतों को बदल चुके हैं। ठीक है, तो यही है जैव विकास का प्रमाण। तो आज मैं आपको क्या बताया, जैव विकास के प्रमाण में मैंने आपको बताया आकारिकी शारीरिकी का प्रमाण, जो कि तीसरा प्रमाण है, बाकी दो प्रमाण पहले दिए जा चुके हैं, आप पिछले वीडियो देख लीजिए। और जैव विकास के प्रमाण में जो तीसरा प्रमाण मैंने आपको बताया आकारिकी और शारीरिकी, इसमें आपको तीन टॉपिक पढ़ने हैं, समजात, असमजात और अवशेषी अंग, ठीक है। उदाहरण के साथ भी मैंने आपको सब चीज़ बता दिया। समजात अंग किसे कहते हैं? वैसे अंग जिनकी उत्पत्ति समान, कार्य अलग अलग, और असमजात अंग जिनकी उत्पत्ति अलग अलग और कार्य समान। उसके बाद आते हैं अवशेषी अंग, मतलब वैसे अंग जिनके, जिनका शरीर में कोई काम नहीं है, लेकिन पहले बहुत सारे काम थे। तो यहाँ पे कुछ उदाहरण भी हैं। और उसके बाद जो मैंने आपको प्रमाण बताया, किस, क्या प्रमाण था? भ्रूण विज्ञान का प्रमाण, ठीक है। तो भ्रूण विज्ञान का प्रमाण, भ्रूण, भ्रूणीय तौर पर सभी जीव क्या होते हैं? सेम ही होते हैं। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट जो लेक्चर आएंगे उसमें मैं चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन के कुछ सिद्धांतों के बारे में चर्चा करूंगा। जब वो यात्रा पे गए थे तो वो क्या-क्या उन्होंने देखा, उसी के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आगे चर्चा करनी बाकी है। Thank you.